Hello friends, welcome again to my channel. आज के excel दो हज़ार सोलह के ट्यूटोरियल में आप सीखेंगे मैक्रोज के बारे में, जिसमें आप सीखेंगे what is macros, macros क्या है, how to record and run macro, macro को रिकॉर्ड कैसे किया जाता है और उसे रन कैसे करते हैं। सबसे पहले है what is macro, macro क्या होता है। बहुत बार ऐसा होता है कि excel की वर्कशीट में कुछ डिटेल्स ऐसे होते हैं जिसे बार बार आपको टाइप करना पड़ता है। तो बार बार टाइप करने से बचने के लिए excel के वर्कशीट में एक बहुत ही बेहतरीन फीचर है जिसे मैक्रो कहते हैं। मैक्रो के जरिए आप उन सभी डिटेल्स को रिकॉर्ड करके रख सकते हैं और जब भी आपको ज़रूरत पड़े तो आप उसे रन करके यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए मैक्रो कैसे रिकॉर्ड होता है ये सीख लें। इसके लिए मेनू बार से व्यू टैब पे क्लिक करेंगे। इसके बाद ये मैक्रोज का ऑप्शन है, इस पे क्लिक कर दें। यहाँ पे आप तीन ऑप्शन देख रहे हैं, व्यू मैक्रोज, रिकॉर्ड मैक्रोज और use relative references. View macros का मतलब हुआ जो भी मैक्रोज रिकॉर्ड किया है उसे देखने के लिए व्यू मैक्रोज करेंगे तो वहां से आप उसे देख सकते हैं। रिकॉर्ड मैक्रो का मतलब जो डिटेल्स आप रिकॉर्ड करना चाहते हैं वो रिकॉर्ड मैक्रोज के जरिए रिकॉर्ड कर सकते हैं। और यूज रिलेटिव रेफरेंसेस, इसके बारे में आप नेक्स्ट वाले रिकॉर्ड मैक्रो में सीखेंगे। मैक्रो को रिकॉर्ड करने के लिए रिकॉर्ड मैक्रो पे क्लिक करेंगे और इसके बाद यहाँ रिकॉर्ड मैक्रो का एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। इस डायलॉग बॉक्स में मैक्रो नेम डाल देंगे। Macro name by default macro one के नाम से आता है, आप चाहें तो इसके नाम को चेंज कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे डेमो मैक्रो कर दे रही हूँ, डेमो मैक्रो। शॉर्टकट की है, यहाँ पे शॉर्टकट की डाल सकते हैं जिसके जरिए आप मैक्रो को यानी कि रिकॉर्डेड मैक्रो को रन कर सकते हैं। शिफ्ट क्यू डाल दिया। अब यहाँ पे है स्टोर मैक्रो इन, मैक्रो को कहाँ स्टोर करना चाहते हैं। फर्स्ट मैक्रो है तो इसे this workbook कर दें। This workbook का मतलब क्या हुआ कि ये मैक्रो इसी वर्कबुक के लिए रिकॉर्ड हो रहा है। अगर न्यू वर्कबुक करते हैं तो ये मैक्रो जो रिकॉर्ड हो रहा है वो नए वर्कबुक के लिए रिकॉर्ड हो रहा है। Personal macro workbook, personal macro workbook का मतलब हुआ कि आप फ्यूचर में इसे यूज कर सकते हैं, यानी कि अगर इसे क्लोज कर दिया, यानी कि excel के इस वर्कशीट को आप क्लोज कर देते हैं, दोबारा से ओपन करते हैं तो फिर से आप इसे यूज कर सकते हैं। चलिए फिलहाल के लिए this workbook कर रही हूँ। इसके बाद ओके कर दिया।
अब यहाँ पे एक लिस्ट बनाना है, प्रोडक्ट डिटेल लिस्ट। कुछ प्रोडक्ट है उसकी डिटेल्स के बारे में लिखना है जो कि बार बार लिखना होता है। ये लिखा प्रोडक्ट डिटेल, नीचे सेल में सीरियल नंबर। ये सिर्फ एक फॉर्मेट तैयार कर रही हूँ। इस तरह से आप भी अपने किसी काम के लिए फॉर्मेट तैयार कर सकते हैं और उसे हमेशा यूज कर सकते हैं। प्राइस, यहाँ पे टोटल प्राइस, सीरियल नंबर है। सीरियल नंबर में अगर सीरियल नंबर डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं, नहीं डालना चाहते हैं तो नहीं भी डाल सकते हैं। और आइटम में भी अगर आइटम डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं, नहीं डालना चाहते हैं तो नहीं डाल सकते, कोई प्रॉब्लम नहीं। मान लीजिए सीरियल नंबर में कुछ सीरियल नंबर दे रही हूँ, फाइव डिटेल्स यहाँ पे एंटर कर रही हूँ। आइटम में छोड़ दिया, जो भी प्रोडक्ट्स होंगे वो इसमें डाल देंगे, क्वांटिटी जो भी होंगे डाला जाएगा, प्राइस जो भी होगा डाला जाएगा। अब है टोटल प्राइस, तो टोटल प्राइस क्या होगा, तो क्वांटिटी और प्राइस का मल्टीपल होगा, ठीक है। तो यहाँ पे इक्वल टू डालेंगे, क्वांटिटी के सेल को लेंगे और उसके बाद इंटू प्राइस, ये हो गया। इसे भी ड्रैग कर दें, ये फिल हो गया। अब इसे फॉर्मेट कर लेते हैं। देखिए जिस तरह आप रिकॉर्ड करेंगे ये सेम उसी तरह रिकॉर्ड होगा। जैसे अभी जो भी इसमें काम हो रहा है वो सभी रिकॉर्ड हो रहा है। इसे पहले मर्ज एंड सेंटर कर लें। इसके बाद अगर इसके फॉन्ट के साइज को बड़ा करना चाहते हैं तो बड़ा कर लें। इसके स्टाइल को चेंज कर दिया, बैकग्राउंड में एक कलर फिल कर दिया। अभी यहाँ पे सीरियल नंबर, आइटम वगैरह, यानी कि टेबल की हेडिंग, इसमें भी फॉन्ट के साइज को बड़ा किया, बोल्ड किया और इसकी फिल कलर को चेंज कर रही हूँ। ये फिल कलर चेंज कर दिया। अब इसे टेबल की जैसा बनाना है तो इसमें बॉर्डर डालना होगा, यहाँ से बॉर्डर डाल दे, इसे सेंटर कर दिया और सभी को बोल्ड कर देंगे, यानी कि इसमें जितने भी एंट्रीज होगी वो सभी बोल्ड रहेंगे। प्रोडक्ट डिटेल में भी बॉर्डर डाल दिया। अब यहाँ पे कंपनी का नाम दे दें, मान लीजिए A B C private limited company, ये एक कंपनी है। जो भी कंपनी का नाम आप डालना चाहें डाल सकते हैं, जिस भी कंपनी के लिए आप काम कर रहे हैं। यहाँ पे एक टॉप में बॉर्डर डाल देंगे, यानी कि सेल के टॉप में। ये देखिए, अगर फॉन्ट के साइज को बड़ा करना चाहें तो बड़ा कर सकते हैं, इसमें बोल्ड कर दिया। अब ये देखिए एक फॉर्मेट यहाँ पे तैयार हो गया। ये अब तक का जो भी काम किया इसमें रिकॉर्ड हो गया। अब मैक्रो को स्टॉप करना है। स्टॉप करने के लिए दो ऑप्शंस हैं, एक तो यहाँ पे ऑप्शन है स्टॉप रिकॉर्डिंग और एक है व्यू में जाएंगे यानी व्यू टैब में, और यहाँ पे मैक्रोज का ऑप्शन है। इस पे क्लिक किया, यहाँ पे स्टॉप रिकॉर्डिंग आ गया, इस पे क्लिक कर देंगे, मैक्रो यहाँ पे स्टॉप हो गया। अब यहाँ मुझे रन करना है, यानी कि शीट टू में मुझे इसे रन करना है। तो इसे कैसे रन करेंगे? रन करने के लिए सिंपल तरीका है, मैक्रोज पे क्लिक करेंगे और व्यू मैक्रोज पे क्लिक करेंगे तो एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा, मैक्रो का डायलॉग बॉक्स, जिसमें आप देख सकते हैं अभी हमने डाला था नाम डेमो मैक्रो का, ये डेमो मैक्रो का नाम आ गया। अब यहाँ पे इसे रन कर देंगे, ये देखिए सेम जगह पे ये रन हो गया है। ये देखिए सेम है ना, सी थ्री सेल है, सी थ्री सेल इसमें भी है, देखिए बिल्कुल सेम जगह में होगा। ये चीज हमेशा ध्यान दें। अब अगर आप चाहते हैं कि ऐसा नहीं हो कि जहां पे हमने अपने मैक्रो को रिकॉर्ड किया है मैक्रो सिर्फ वहीं पे रन हो, जैसे जिस सेल में रिकॉर्डिंग स्टार्ट की, जिस सेल में एंड किया, सिर्फ वहीं पे रन हो, ऐसा नहीं चाहते हैं। अब हम चाहते हैं कि मैक्रो जो रिकॉर्ड हो वो कहीं पे भी रन हो जाए। तो इसके लिए क्या करेंगे, फिर से एक नया मैक्रो रिकॉर्ड करते हैं। इसके लिए शीट थ्री में गई और व्यू टैब पे क्लिक किया, यहाँ से मैक्रोज के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अब इसमें यूज रिलेटिव रेफरेंसेस को सिलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद मैक्रो को रिकॉर्ड करना स्टार्ट करेंगे। यूज रिलेटिव रेफरेंसेस से क्या होता है कि जहां पे भी मैक्रो आप रन करना चाहेंगे वहां पे मैक्रो आपका रन हो जाएगा, इसलिए यूज रिलेटिव रेफरेंसेस मैक्रो को रिकॉर्ड करने से पहले सेलेक्ट करें। इसके बाद रिकॉर्ड मैक्रो स्टार्ट किया। अब यहाँ पे मैक्रो का नाम दें, मान लीजिए मैक्रो थ्री रहने देती हूँ और store macro in this workbook, इसमें कोई भी शॉर्टकट की नहीं डाल रही हूँ, शॉर्टकट की डालना कोई ज़रूरी नहीं होता है।
अब ओके कर दिया। अब यहाँ पे Macro Record करना स्टार्ट कर रही हूँ। मान लीजिए एम्प्लॉय डिटेल यहाँ पे आपको रिकॉर्ड करना है, serial number, emp name, salary, यहाँ पे कर दें basic salary, basic salary, H R A, T A, gross salary, ये सभी रिकॉर्ड हो रहा है। अगर इसमें मान लीजिए कि कोई रॉ इंसर्ट किया जा रहा है या फिर कोई कॉलम इंसर्ट कर रहे हैं तो वो भी रिकॉर्ड हो जाएगा। इस चीज़ का हमेशा ध्यान दें। सीरियल नंबर रहने देते हैं, एम्प्लॉय नेम रहने देते हैं, ठीक है। Basic salary, H R A, T A और ग्रॉस सैलरी। तो एच आर ए क्या होगा, तो बेसिक सैलरी का five percent H R A है, तो यहाँ पे कर देंगे बेसिक सैलरी, ठीक है। इसी सेल में बेसिक सैलरी होगी किसी एम्प्लॉय की, बेसिक सैलरी का फाइव परसेंट ये कर दिया। टी ए बेसिक सैलरी का इक्वल टू दिया, सेल को सिलेक्ट किया, बेसिक सैलरी का फोर परसेंट ये इंटर कर दिया। ग्रॉस सैलरी क्या होगी, तो gross salary, basic salary, H R A और टी ए तीनों का कैलकुलेशन यानी कि सम है। यहाँ से सेल को ड्रैग कर लिया, अब यहाँ पे एंटर कर देंगे। तो इस तरह से क्या है कि आप एम्प्लॉय डिटेल को भी मैक्रोज के जरिए रिकॉर्ड करके रख सकते हैं, इसके एक फॉर्मेट को आप रिकॉर्ड करके रख सकते हैं और जब भी आपको ज़रूरत महसूस हो आप इसे यूज़ कर सकते हैं। इसे मर्ज एंड सेंटर कर ले रही हूँ, मर्ज एंड सेंटर, और इसमें फॉर्मेटिंग भी कर ले रही हूँ। ये मर्ज एंड सेंटर कर दिया। इसमें बैकग्राउंड कलर डाल दे रही हूँ। इसके बाद जो भी फॉर्मेटिंग करने चाहें वो आप फॉर्मेटिंग कर सकते हैं।
मान लीजिए कि नीचे के सेल में भी आपको फॉर्मेटिंग करनी है तो वो भी आप कर सकते हैं। अभी जितने भी काम होंगे इसमें वो सभी रिकॉर्ड हो रहा है। ग्रोस सैलरी को चेंज कर रही हूँ, कलर, ये कलर चेंज कर दिया, बोल्ड। अब क्या करना है कि इसे बॉर्डर में डालना है। इसमें बॉर्डर डालने के लिए बॉर्डर पे क्लिक करेंगे और बॉर्डर डाल दिया इसमें, ऑल बॉर्डर्स करके इसे सेंटर कर दे, ये सेंटर हो गया। इस तरह से एक फॉर्मेट तैयार हो गया आपका एम्प्लॉय डिटेल के लिए। ठीक है, अब इसे स्टॉप करना है। अभी स्टॉप करना आपने सीखा मैक्रोज में, ये स्टॉप रिकॉर्डिंग का ऑप्शन था, यहाँ से स्टॉप करना सीखा। अभी यहाँ स्टेटस बार में स्टॉप रिकॉर्डिंग का ऑप्शन है, इसे स्टॉप करेंगे। इस पर क्लिक कर दिया, ये मैक्रोज स्टॉप हो गया। अब मानिए कि यहाँ पे आप मैक्रोज को रन करना चाहते हैं, इसके लिए मैक्रोज पे क्लिक करेंगे, व्यू मैक्रोज करेंगे और मैक्रो का नाम क्या था, तो मैक्रो का नाम था मैक्रो थ्री। सेलेक्ट किया, इसके बाद इसे रन कर दिया। देखिए यहीं पे रन हो गया ना। इसी चीज को अगर इसमें करते, यानी कि जो फर्स्ट वाला मैक्रो रिकॉर्ड किया था उसमें अगर इस चीज को करते तो ये नहीं होता। तो इस तरह से आप मैक्रो को रिकॉर्ड कर सकते हैं। अब इसमें जो भी डिटेल्स डालना चाहें वो आप डालिए, ये ऑटोमेटिक चेंज होगा। मान लीजिए यहाँ पे डाल दे रही हूँ फिफ्टीन थाउजेंड, देखिए ये एंट्री तीनों सेल में हो गई। ट्वेंटी थाउजेंड डाला, H R A T A gross salary, तीनों ऑटोमेटिक हो गया। तो इससे आपका काम आसान हो गया ना। तो इस तरह आप मैक्रो का यूज करके अपने काम को आसान कर सकते हैं और कम वक्त में ज्यादा काम कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको समझने में कोई परेशानी भी हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके क्वेश्चन पूछ सकते हैं, मैं उसका आंसर आपको दूंगी। Thanks for watching my video.